Hi everyone, welcome to JR Tutorials. I am your friend Rahul Jaiswal. Friends, जैसा कि आप जानते हो दोस्तों कि ये जो टाइम पीरियड चल रहा है one of the most important period चल रहा है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, खासकर ऐसे स्टूडेंट जो टेंथ में इस वक्त है एंड ट्वेल्थ में इस वक्त है। तो आप जानते हो कि आपके बोर्ड एग्जामिनेशन आज से ही ट्वेल्थ के स्टार्ट हो गए हैं, आज से दस दिन के बाद टेंथ के भी स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप लोग के लिए एक टेन डेज का स्ट्रैटेजी वीडियो मैं लाऊंगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन आज दोस्तों ये जो वीडियो मैं बना रहा हूं ये बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए नहीं है, आप देखना चाहोगे तो देख सकते हो, लेकिन बाकी जो स्टूडेंट्स हमारे चैनल पे है ना उनके लिए एक स्पेशल वीडियो मैं बनाने जा रहा हूं। और ये जो वीडियो होने वाला है एक इंपॉर्टेंट मैसेज सभी स्टूडेंट्स के लिए जो इस वक्त 7th में है, 8th में है, 9th में है एंड 11th में है, उनके लिए देने जा रहा हूं। और ये वीडियो टेंथ एंड ट्वेल्थ के लिए भी बेनिफिशियल होगा, शायद इससे आपको कुछ मोटिवेशन मिल जाए, ठीक है। तो बाकी स्टूडेंट सबसे पहले आप ये चीज समझ लो, आपको मैं बोल रहा हूं सातवीं के स्टूडेंट, एट्थ के, नाइन्थ के एंड 11th के स्टूडेंट्स, आप कई सारे लोग बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे क्योंकि आपके बोर्ड एग्जामिनेशन और या फिर जो आपकी फाइनल एग्जामिनेशन है वो काफी नजदीक आ चुके हैं। लेकिन मैंने कल के दिन एक कमेंट देखा, ठीक है ना, वो कमेंट से ही मुझे आइडिया आया कि ये मैसेज आपको जरूर से पहुंचाना चाहिए था। मैंने एक, एक कमेंट देखा, ज्यादा नहीं देखा, सिर्फ एक कमेंट ऐसा देखा। एक बच्चे ने लिखा था दोस्तों कि सर आप सिर्फ टेंथ के बोर्ड के ऊपर फोकस करवा रहे हो, हमारे बारे में नहीं सोच रहे हो। तो यार मैं सबसे पहले एक बात बताऊं क्या, सबसे पहले मैंने आप लोग का सिलेबस कंप्लीट किया, सबसे पहले मैंने 7th 8th 9th का सिलेबस कंप्लीट किया जो बहुत पहले हो चुका था। टेंथ का तो अभी रिसेंट में ही कंप्लीट हुआ है, टेंथ का तो अभी रिसेंट में ही हमने बाकी वन शॉट कंप्लीट किया है। तो मैं आपको एक चीज बता दूं ना कि टेंथ का तो चल रहा है क्योंकि उनका बोर्ड एग्जामिनेशन सर पे, और आप जानते हो बोर्ड का क्या वैल्यू है, आप लोग का भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोग का भी सिलेबस कंटिन्यू साथ में मैं पढ़ाता हूं। जब भी मैंने स्टार्टिंग से वीडियो लेकर आया आपके लिए, आप मेरे दो साल से रिकॉर्ड देख लेना, हर दिन सातवीं आठवीं नौवीं दसवीं ग्यारहवीं, हर दिन हर सब्जेक्ट के लिए एक एक वीडियो आया था। मैं कोई पार्शियलिटी नहीं करता हूं दोस्तों, ये मेरे बारे में आप लोग जानते होंगे। तो इसीलिए that's why I am making this video, एक इंपॉर्टेंट मैसेज देना चाहूंगा। मैं सिर्फ ये इसलिए नहीं बता रहा हूं अभी कि मुझे आपको कुछ प्रूफ करने की जरूरत है, मुझे कोई प्रूफ करने की जरूरत नहीं है। आप सभी जानते हो दोस्तों मेरे बारे में, और आप सभी ने हमारा वीडियो सेक्शन को स्क्रॉल करके देख लेना, आपको लगातार देखने मिलेगा कि हम सातवीं आठवीं नौवीं दसवीं ग्यारहवीं हर टाइप के वीडियोस को अपलोड कर रहे हैं, ठीक है। तो चलो ये तो एक नॉर्मल सी बात थी, वो मैंने बता दी, उसको साइड में रखते हैं। लेकिन मेन इंपॉर्टेंट बात जो मुझे आज आपको बतानी है वो ये है कि बाकी स्टूडेंट्स ध्यान से सुन लेना, आप लोग के सब्जेक्ट के सारे सिलेबस हर सब्जेक्ट के कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है, ठीक है। अब आप बोलोगे कि सर एक आध लेक्चर बचा हुआ है तो वो हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं और आज नहीं तो कल वो कंप्लीट हो ही जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। साइंस पूरा कंप्लीट है, मैथमेटिक्स पूरा कंप्लीट है, ऑलमोस्ट हिस्ट्री वगैरह कंप्लीट है, ज्योग्राफी कंप्लीट है, सिविक्स, पॉलिटिकल साइंस हर एक का कंप्लीट है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो आपको क्या करना है, बस अपनी पढ़ाई की शुरुआत कर देनी है। तो सबसे पहले बता दूं 7th 8th 9th और 11th, 11th का ऑलमोस्ट कंप्लीट है। मैं यहाँ पे 11th के लिए बोल दूं कि आप लोग के लिए हम थोड़ा सा लैक कर गए इस बार, लेकिन प्लीज उस चीज के लिए मुझे माफ कर देना, अगली बार मैं आपको कोई शिकायत का मौका नहीं दूंगा। 11th का स्टूडेंट्स आप लोग को फिजिक्स अच्छे से मिल रहा होगा, केमिस्ट्री अच्छे से मिल रहा होगा, बायोलॉजी हमारे पुराने वीडियोस ही है, बहुत सारे हमने पहले बना के रखे तो वो आपको हेल्पफुल रहेंगे। मैथ्स के लिए हम थोड़ा सा आपसे माफी मांगना चाहेंगे क्योंकि मैथ्स का हमारा नहीं बन पाया, लेकिन ट्रस्ट मी आप लोग को ना पूरा का पूरा मैथमेटिक्स में कवर करा के दूंगा।
ठीक है। आपका ये जो न्यू एकेडमिक सेशन चालू हो जाए, आप ट्वेल्थ में चले जाओ, तो आपको पर्सनली मैं खुद मैथ्स लेने वाला हूँ आपके लिए और आपको हर चीज़ में प्रोवाइड करूंगा, तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। आपके राहुल सर आपका इतना जो बेसिक्स होता है ना, इतना स्ट्रॉन्ग लेकर आएंगे ना, वैकेशंस में सब यही काम करना है, आपको इतना स्ट्रॉन्ग बेसिक करवा दूंगा तो आपको कोई चिंता नहीं होगी, तो बिल्कुल टेंशन मत लेना। और बाकी स्टूडेंट्स 7th एंड 9 के स्टूडेंट्स, आप लोग को यार कंटिन्यूसली पढ़ाई करते रहना, क्योंकि अभी ये जो टाइम है लौट के नहीं आएगा। अभी आप जस्ट दो महीने के बाद एक न्यू स्टैंडर्ड में चले जाओगे, तो उसके पहले आपके फाइनल एग्जाम के लिए बेसिक कंसेप्चुअल नॉलेज इतना स्ट्रॉन्ग क्लियर कर लेना कि आप जब नेक्स्ट स्टैंडर्ड में जाओगे तो वो सब चीजें आपको ईजी लगेगी, ठीक है। तो सबसे पहली बात, स्टडी स्ट्रैटेजी और time table is already given. हमने पूरा का पूरा सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं हर एक के लिए हमने स्ट्रैटेजी वीडियो ऑलरेडी बनाए हुए हैं। आप हमारे वीडियो सेक्शन को स्क्रॉल करके देख लेना, आपको मिल जाएंगे हर स्टैंडर्ड के लिए। यहाँ पे मैं कोई भी पार्शियलिटी नहीं कर रहा हूं, हर स्टैंडर्ड के लिए मैंने स्टडी स्ट्रैटेजी प्रोवाइड किया हुआ है दोस्तों। हर स्टैंडर्ड के लिए मैंने टाइम टेबल वीडियो, खुद का एक्सपीरियंस, सुबह मॉर्निंग से लेकर नाइट तक आपको क्या करना चाहिए, ये मैंने आपके लिए प्रोवाइड किया है। झूठ नहीं बोल रहा हूं दोस्तों, करेक्ट है, आप जानते होंगे ये चीज, आप जाके हमारे वीडियो सेक्शन में चेक कर सकते हो। तो जाके चेकआउट तो करो एक बार यार। बहुत सारे लोग क्या होते हैं ना, वीडियो सेक्शन को स्क्रॉल नहीं करते, क्योंकि हमारे चैनल पे एक दिन में पांच पांच वीडियो जाते हैं, तो वो कहीं ना कहीं छिप जाते हैं, पीछे चले जाते हैं, तो पता नहीं चलता है लोगों को कि पहुंचा कि नहीं पहुंचा। तो ये आप लोग से भी रिक्वेस्ट करूंगा, क्योंकि देखो आप लोग मेरे प्यारे दोस्त हो, मैं आपको दोस्त क्यों बोलता हूं दोस्तों, क्योंकि आप मेरे सपोर्टर हो, आप मेरे दोस्त हैं। तो अगर मेरा कोई वीडियो नहीं रीच हो पा रहा है तो यार it is your responsibility also to share that video to your friends, ठीक है। तो प्लीज शेयर करना उस वीडियो को। हो सकता है time table video, strategy video बहुत लोग को नहीं मिला होगा, तो प्लीज उनको पहुंचा देना, शेयर कर दो। अगर आपको मिला है, आपको मिल गया, हाँ ये वीडियो दिख रहा है, राहुल सर ने डाला हुआ है, तो उसको शेयर करो ज्यादा से ज्यादा, तो पता चलेगा यार आपको, आपके फ्रेंड्स को भी यार इस प्रकार स्ट्रैटेजी फॉलो करना है। और हो सकता है उसकी लाइफ चेंज हो जाए उस वजह से, हो सकता है जो एवरेज से एवरेज बच्चा है, बिलो एवरेज बच्चा है, वो अचानक से अच्छे मार्क्स लाने लगे, तो सबसे ज्यादा खुशी आपको होगी एज ए फ्रेंड कि मेरे कहने पे या फिर मेरे इस वीडियो को शेयर करने की वजह से देखो मेरा दोस्त आगे बढ़ रहा है, तो खुशी होनी चाहिए। तो शेयरिंग is caring, ये चीज आपको समझना पड़ेगा। दूसरा, साइंस के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सब मैंने प्रोवाइड कर दिया है, सातवीं को, आठवीं को, नौवीं को, ठीक है। 11th के लिए हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अभी नहीं लाया है, लेकिन आपको आ जाएगा, टेंशन मत लेना। हर स्टैंडर्ड के बारे में राहुल सर इक्वली सोचते हैं, ठीक है। लेकिन अभी बोर्ड सर पे है, इसके लिए टेंथ का थोड़ा सा दो तीन वीडियो एक्स्ट्रा बन रहा है और कुछ फर्क नहीं है, समझ में आ गया, ठीक है। तो आपको मिल जाएंगे, ऑलरेडी गिवन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का। अगर आपको नहीं पता है तो टेलीग्राम ग्रुप में भी जाके देख सकते हो, वहां पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के पीडीएफ हमने डाले हुए हैं, आपको मिल जाएगा, स्क्रॉल कर लेना वहां पे। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ज्वाइन कर लेना अगर आपने नहीं किया होगा तो। Next, start studying deeply and complete your syllabus. पूरा सिलेबस हमने वीडियोस तो कंप्लीट कर दिया, हमारी तरफ से हम क्लियर हो गए दोस्तों, ठीक है ना। अब आपका जो रिवीजन करवाने की जिम्मेदारी है वो मैं ले चुका हूं दोस्तों, और आप लोगों को मैं प्रोवाइड करूंगा। लेकिन उसके पहले, क्योंकि रिवीजन कब करते हैं दोस्तों, मुझे एक बात बताओ, रिवीजन कब करते हैं? जब हमारा पढ़ के हो जाए पूरा सिलेबस। तो पूरा सिलेबस कंप्लीट करना किसकी जिम्मेदारी है? आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि हमने अपनी तरफ से तो पढ़ा दिया, लेकिन आप उसको अगर पढ़ोगे नहीं, पूरे हमारे वीडियोस ने, आपने अगर दस चैप्टर है, दस चैप्टर के वीडियो से अगर तो दस चैप्टर के वीडियोस आपने देखा ही नहीं है, तो मैं रिवाइज भी करवाऊंगा तो आपको समझेगा क्या दोस्तों? मुझे एक बात बता दो। इसके पहले आज से ही कसम खा लो, मुझे प्रॉमिस करना, कॉमेंट में लिखो प्रॉमिस करता हूं कि सर पहले मैं आपका सिलेबस कंप्लीट करूंगा, पांच दिन टाइम ले लो, दस दिन टाइम ले लो, कोई बात नहीं, ठीक है ना। आज से 5 दिन टाइम ले लो, चलेगा, लेकिन 5 दिन में हर सब्जेक्ट का कोशिश करो वीडियोस देख के पूरा का पूरा सिलेबस खत्म कर दो देख के, हर सब्जेक्ट का, हिस्ट्री, सिविक्स, पॉलिटिकल साइंस या फिर आपका ज्योग्राफी हो वो सब्जेक्ट्स हो गया, इसके अलावा आपका साइंस 1 साइंस 2 हो गया, या फिर नॉर्मल जनरल साइंस हो गया, या फिर मैथमेटिक्स अलजेब्रा ज्योमेट्री हो गया। हर स्टैंडर्ड के हर सब्जेक्ट का आपको पहले अपना क्या करना है, अपना अपना स्टैंडर्ड का सिलेबस कंप्लीट करना है हमारे वीडियोस देख के, और डीपली देखना, ऊपर ऊपर से मत देखना, डीपली देखना, क्योंकि कंसेप्ट, और साथ में ऐसा नहीं कि सिर्फ मजे के लिए देख रहे हो, बुक लेके बैठो साथ में, एक पेन लेके बैठो साथ में, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स राहुल सर बता रहे हैं तो उसको नोट डाउन करो। ये चीज समझो दोस्तों, अगर आप ये चीज नहीं समझ पाओगे तो सिर्फ ऐसा लगेगा कि लाइफ बहुत अच्छी चल रही है, लेकिन एंड टू एंड एक टाइम आएगा उसको आपको रियलाइज हो जाएगा कि यार लाइफ बिल्कुल अच्छी नहीं चल रही है, काश मैंने उस टाइम पे बराबर फोकस किया होता तो आज मुझे इतना स्ट्रेस नहीं होता। तो वो चीज को आपको फोकस करना है। अगेन आपका बड़ा भाई हूँ दोस्तों, जैसा कि आप मुझे मानते हो, मैं हमेशा एक चीज बोलता हूँ कि आप मुझे सर नहीं बोलोगे चलेगा, मुझे राहुल भैया बोल लो यार, आपका बड़ा भाई हूँ, ठीक है ना। तो वो चीज़ समझ लो, आप सब मेरे छोटे भाई बहन जैसे ही हो। और एक जो मुझे कोई गाइडेंस देने वाला नहीं था, जब मैं आपके एज का था तो मुझे कोई बताने वाला नहीं था, मैं बहुत ज़्यादा मुझे, मुझे रोना आता था कि यार मुझे कोई बताए कि मैं क्या करूँ, मुझे समझ में नहीं आता है। लेकिन आज मैं इस मुकाम पे पहुंचा हूँ तो आप लोगों को मैं कुछ चीज़ें बता सकता हूँ जो मेरे पास एक्सपीरियंस है, जो मेरे पास नॉलेज है, मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूँ, ताकि आप वो गलती ना करो जो मैंने की थी, ठीक है। लाइफ में बहुत आगे बढ़ना है आप लोगों को, तो कंपटीशन बहुत टफ हो गया है पहले के कंपैरिजन में, आप जानते हो इतना सारा फास्ट जमाना आगे बढ़ रहा है टेक्नोलॉजी वाइज एंड हर एक चीज वाइज, तो आपको भी अलर्ट रहना है, आपको भी अपडेटेड रहना है, आपको भी पूरा कंसेप्ट आपका पता होना चाहिए। तो इसीलिए बोल रहा हूँ कि डीपली पढ़ाई कर लेना, स्टडी सिलेबस जो है पूरा कंप्लीट करना, एंड जैसे हमारे वीडियोस आप थोरोली देख लोगे, पूरा वॉच करना है हमारे वीडियोस को थोरोली, और उसको प्रैक्टिस में भी लाना है, लिखने का प्रैक्टिस भी, राइटिंग स्किल्स जो होता है ना, आपको लिखो, शुद्ध लेखन भी लिखना है, जिससे आपका हैंडराइटिंग फास्ट हो, सुंदर हो, जिसके वजह से आपको बोर्ड एग्जामिनेशन में या फिर जो फाइनल एग्जामिनेशन जो भी होगा आपका, उसमें लिखने में अच्छे से लिखोगे, मार्क्स अच्छे मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, हम अभी रिसेंट में क्या प्रोवाइड करने वाले हैं, we will be providing question bank. आप जानते हो कि हमने साइंस का ऑलरेडी क्वेश्चन बैंक दे दिया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस टेलीग्राम पे भी डाला हुआ है, एक वीडियो भी बनाया हुआ है। तो क्वेश्चन बैंक हर स्टैंडर्ड के लिए 7th 8th 9th जो बचे हुए स्टैंडर्ड है, 7th 8th 9th और 11th, ठीक है ना, 7th 8th 9th and 11th, इनके लिए क्वेश्चन बैंक मिलेगा, ठीक है। आपके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे जो मुझे लगता है इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको दे दूंगा अलग-अलग चैप्टर्स के, जो जैसा आपके एग्जाम में आएंगे। सॉल्यूशंस मैं प्रोवाइड करूंगा, ठीक है, खुद सॉल्व करवाऊंगा, जैसे मैथमेटिक्स जैसे कि कुछ एग्जाम्पल है, ठीक है ना, वो क्वेश्चन बैंक में मैंने दिया हुआ है तो उसका खुद सॉल्यूशन मैं कराऊंगा। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, जैसे मैंने 10th के लिए आपके लिए लॉन्च किया है, 10वीं के बोर्ड के लिए लॉन्च किया था एल एम आर सुन। एल एम आर मतलब क्या होता है, लास्ट मोमेंट रिवीजन। तो आपके लिए भी ना आखिरी का टाइम पे लास्ट मोमेंट रिवीजन करवाऊंगा। ये सब चीज मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि आपके मन में शंका ना रहे कि राहुल सर आपके लिए नहीं सोचते हैं। राहुल सर सबसे पहले आपके बारे में ही सोचते हैं, आप सभी मेरे इक्वल बच्चे हो यार, ठीक है ना, मैं दोस्त हूं आप मेरे, ठीक है। तो ये चीज समझो प्लीज। तो सपोर्ट करोगे, आज से कोशिश करो यार पढ़ने की अच्छी तरीके से। राहुल सर आपके लिए खड़े, तब भी खड़े थे जब कोई नहीं खड़ा था लॉकडाउन में, याद है ना वो 2 साल पहले, तो इतना जल्दी मेरे को भूल जाओगे क्या? नहीं ना। तो लॉकडाउन में खड़े थे ना, तो आज भी खड़े रहेंगे और आगे भी खड़े रहेंगे, ठीक है। तो ये चीज समझ लो दोस्तों, आपके लिए हूं मैं यहाँ पे, ठीक है। हर चीज, हर मुमकिन कोशिश, तबीयत खराब रहती है फिर भी आके खड़ा रहता हूँ। क्यों खड़ा रहता हूँ? Just to support you guys, just to आपको अपने लाइफ में आगे बढ़ाना है कैसे, वो सब चीज सोचता हूँ। तो प्लीज इस चीज के लिए थोड़ा सा इंतजार कर लेना, तब तक आपका पूरा का पूरा इंटायर सिलेबस पढ़ के हो जाना चाहिए, वीडियोस देख के हो जाना चाहिए। और जैसे ये एल एम आर या फिर क्वेश्चन बैंक सॉल्यूशंस हम रिवीजन स्टार्ट करेंगे, तब तक आपका पूरा पढ़ाई हो गया रहेगा ना, तब आपको मजा भी आएगा वापस से रिपीट करने में और वापस से पढ़ाने में, ठीक है। अब इसके अलावा आपको और क्या चाहिए मुझे यहां पे आप मुझे कमेंट कर सकते हो, व्हाट डू यू वांट। इसके अलावा आपको और क्या चाहिए बाकी स्टैंडर्ड्स के लिए, तो प्लीज मुझे कमेंट कर देना, मैं जरूर से कमेंट रीड करूंगा और उसमें से मैं वीडियोस बनाने की कोशिश करूंगा। तो what do you want please comment में, बिंदास, बड़ा भाई है आपका, बिंदास कमेंट करो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है ना। तो अच्छे कमेंट करोगे तो जरूर से मैं पढ़ूंगा और जरूर से आपको रिप्लाई भी करूंगा और जरूर से आपके उसके ऊपर वीडियो भी बनाऊंगा, ठीक है। और खासकर एक इलेवन स्टूडेंट्स के लिए सबसे खास चीज मैं लेकर आ रहा हूं, इलेवन स्टूडेंट्स एग्जाम प्रिपरेशन आपको मैं करवाऊंगा। लास्ट मोमेंट पे आपका जो एग्जाम नजदीक आ जाएंगे, अभी टाइम है ऑलमोस्ट, तो एग्जाम प्रिपरेशन मैं खुद कराऊंगा, टेंशन मत लेना, बने रहना हमारे साथ। तब तक हमारे चैनल पे जितने भी इलेवन स्टैंडर्ड के वीडियो है, चाहे फिजिक्स के हो, केमिस्ट्री के हो, मैथ्स के हो या फिर बायोलॉजी के हो, अच्छे से पढ़ाई करते रहो, ठीक है। और बाकी जहां से आप रिकमेंड लेते हो, जहां से भी आप देखते हो, तो अच्छे से देखते रहो, पढ़ाई करते रहो। लेकिन हम जिम्मेदारी लेते हैं कि आपका एग्जाम प्रिपरेशन मैं करवा के रहूंगा, ताकि आपको बोर्ड में कोई परेशानी ना हो, मतलब 11th के बाद जो फाइनल एग्जाम आएगा और ट्वेल्थ में जब जाओगे तो कोई परेशानी ना हो, ठीक है। तो आपके राहुल सर है, JR Tutorials भी है, ठीक है दोस्तों। तो यही था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने आपको एक मैसेज पहुंचाने की कोशिश की है सभी स्टूडेंट्स के लिए। तो प्लीज इस चीज को समझ लेना, अपने दिल में बिठा लेना, और ये जो बातें मैंने आज शेयर की है ना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना, ताकि यार उनको भी ये पता चल सके, ठीक है ना। तो बार बार वीडियो नहीं बना सकता, सेपरेट सेपरेट वीडियो 10-15 मिनट टाइम लेके मैं बना रहा हूं, just to inform you guys, just to assure you, don't worry, your Rahul sir is there for you, ठीक है, हमेशा रहेंगे, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, ठीक है। तो ये वीडियो इधर ही समाप्त होता है। प्लीज इस वीडियो को अगर आपको पसंद आया होगा, समझ में आ गया होगा बातें, तो लाइक कर देना, क्योंकि लाइक करते रहोगे तो हमें मोटिवेशन मिलता रहता है। और शेयर करना, जैसे मैंने बोला इस वीडियो को पहुंचा दो आग की तरह, हर एक वीडियो, हर ये वीडियो हर एक बच्चे तक पहुंचना चाहिए, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं एंड ग्यारहवीं, हर बच्चे तक ये वीडियो पहुंचना चाहिए। पर्सनली खुद शेयर करो, जाके शेयर करो, सबको शेयर करो, सबको बताओ कि कितना इंपॉर्टेंट बात है राहुल सर ने इस वीडियो में कही है। तो please share to everyone. First time हमारे चैनल पे आए हो, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, और फिर भी हमारे वीडियोस देखते हो यार, बहुत गलत बात है यार, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में उसके बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर दोगे ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.